दोस्तों, गर्मियों का जो समय होता है ये एक ऐसा समय है कि बॉडी के अंदर में पानी कम होता है। अब जैसे जैसे शरीर में पानी कम होता रहेगा तो प्रॉब्लम्स आती है शरीर में दर्द होना। और सबसे बड़ी जो कॉमन प्रॉब्लम है कॉन्स्टिपेशन की। अब आप सिर्फ मुझे ये बताइए, क्या आपको कॉन्स्टिपेशन है, क्या आपके पेट में भारीपन है, क्या आपको पाँच ढंग से आ पा रहे हैं, नहीं आ पा रहे हैं, क्या शरीर के अंदर में जकड़न सी आ गई है, सुबह आप उठ नहीं पाते हैं, जरूर कमेंट बॉक्स से बताना, क्योंकि इसका एक सोल्यूशन है जो एक घरेलू नुस्खा है, आप घर में अपनाएंगे। लेकिन इसके पहले ना कुछ एक नियम है। अब वो नियम क्या है वो आप जरा ध्यान से समझो। आपने सैटरडे संडे, जैसे आज आप बाहर का खाने की सोचोगे, आपको पता है हमारा जो पेट है इसकी एक लिमिट होती है। जैसे आपके हाथ में कोई उठाता है दस किलो का डंबल, कोई पाँच किलो का डंबल और कोई उठाता है बीस किलो का डंबल। लेकिन अगर दस किलो वाला तीस चालीस किलो का डंबल उठा लेगा तो हाथ में दर्द आएगा ही आएगा, आप ही बताना। सेम इसी प्रकार हमारे पेट की ना टमी की एक लिमिट होती है कितना खाना है। तो आप मेरी बात समझ गए, मैं बात कर रहा हूँ ओवर ईटिंग की। आप कृपया करके इन दो छुट्टियों में ओवर ईटिंग करना बंद कर दो, क्योंकि पेट खराब है तो डायबिटीज़ आपके घर पर है, हाई बीपी आपके घर पर है, कोलेस्ट्रॉल आपके घर पर है। अब देसी नुस्खा सुन लीजिए, जो बाइक चला रहे हैं उनके लिए है, जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, वर्क ऑफिस में जाके सिटिंग जॉब करते हैं उनके लिए है, और जिनके पैरों में ज़्यादा दर्द हो रहा है उनके लिए है। मेरे भाई चार चीज़ें लिख लो। पहला, मेरे हाथ की चार फिंगर हैं, ये बाद में इंक्लूड करूंगा। आपके घर में अजवाइन, दूसरे नंबर पे मेथी, तीसरे नंबर पे अलसी और तीसरे नंबर, चौथे नंबर पे जीरा और पांचवें नंबर पर काला नमक, इसको स्वाद अनुसार। ये सब आप लेना पचास ग्राम, पचास ग्राम, पचास ग्राम, पचास ग्राम और बीस ग्राम। इनको मिला के ढाई सौ ग्राम के आसपास से थोड़ा सा कम बनता है। इन सारी चीजों को रोस्ट कर लेना। रोस्ट समझते हो ना, बिना तेल के भून लेना तवे पे। तो आप जीरा भूनोगे, मेथी भूनोगे, अजवाइन भूनोगे, अलसी भूनोगे। मेरे भाई मिक्सी में ग्राइंड कर लो, चूरा बना लो, स्वाद अनुसार नमक डालना, नमक ज़्यादा मत करना वरना हाई बीपी की समस्या हो जाएगी। इन पांचों के कॉम्बिनेशन के साथ हमेशा खाना खाने के बाद, आपसे ही बात कर रहा हूँ, यस आप ही से, पेट खराब है ना, खाना खाने के बाद आप लोगों ने क्या काम करना, आधा चम्मच लिया गुनगुने पानी से और आप देखो आहा बड़ा सुकून, आराम से गैस पास हो जाएगी, पेट में जो भारीपन था वो रिलीज हो जाएगा, दिमाग शांत रहेगा। लेकिन अगर आप करोगे तो ही तो होगा ना। अब एक क्वेश्चन उठता है कि हीरा भाई छोटे बच्चे को दें या ना दें। अगर आपका बच्चा दस साल से ऊपर है आप उसे दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एक क्वेश्चन उठेगा, सर हाई बीपी में ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि हमने नमक की क्वांटिटी को कम कर रखा है। अच्छा सर ये हेल्प कैसे करेगा? भैया इन सब के अंदर में एसिड्स होते हैं जो हमारे जो आपने सोचते ना छाती में जलन हो रहा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, उन सबको शांत करता है, गैस को कम करता है। इनके अंदर में फाइबर्स होते हैं, इनके अंदर में मैग्नीशियम्स होता है, जो हमारे डाइजेशन के लिए बहुत लाभकारी है। अब आप ये बताओ, करोगे ना? पहले हाँ या ना जवाब दो मुझे कि हाँ भाई हम करेंगे। अगर करोगे तो वीडियो सभी तक शेयर करना, सभी तक पहुंचाना, नहीं करोगे तो मेरी मेहनत खराब होगी ना। देखो आज बाहर आके नंगे पैर काम कर रहा हूँ, और ये चूर्ण कैसा दिखेगा वो भी बताओ, ऐसा दिखेगा डिब्बे में। अजवाइन है, मेथी है, जीरा है और अलसी है। और सुनो, yoga क्लासेस का बैच है हमारा कल से, ज्वाइन कर लेना आप। और ये डिब्बा आपको चाहिए तो मैं भिजवा दूंगा, इससे भी बढ़िया है मेरे पास तो। ये तो मैंने देसी नुस्खा बनाया आप लोगों के लिए, मैंने एक डीजी फिट नाम की पाउडर बनाई है। ऐसा पाउडर है, ऐसा पाउडर है, वेट लॉस, हीमोग्लोबिन कंट्रोल में, बीपी कंट्रोल में, और जिनको कहते हैं हाय हमारी बॉडी भारी रहती है, शुगर रहता है, सबके अंदर में काम आएगा। वो क्या करेगा, वो आपके पेट को ठीक कर देगा। पेट ठीक तो सारी बीमारियों में कंट्रोल, ठीक है ना। नमस्ते, वीडियो को।